हालो फ्रेंट्स वालकम टू रेखा क्रियेशन तो फ्रेंट वीडियो सुरू करने से पहले आप सभी को हैपी नुई यह यह मेरा साल का फर्स्ट वीडियो है तो फ्रेंट वीडियो सुरू करने से पहले मैं हमेशा की तरह आप से एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगी अगर आपको सबसे पहले मिले तो चलिए इस जगह हम बीडियो करते तो आज का हमारा टॉपिक है टैंसेल कबीक कभी यह Самका में कम करना बन कर देता धागा धागा जब हम लगाते हैं जब झाइक करते हैं तो तो जो ऑटेशल होती है वह सिलाई खराब होती है तिक hard और स्रीक खराब होती है और हम परिसान होते रहते हैं. मान लिएज़े कभी आपकी एक प्लेट इसमें से ये तार ये जो आप तार देख रहे हैं तो अब ιसे घर पर कैसे चेंज करोगे वो मैं आपको दिखाऊंगी. तो फ्रेंट, अभी तक आपने वीडियो को like और subscribe नहीं किया, तो जल्दी सी like और subscribe कर ले तो सबसे पहले जाब ये plate देख रहा है, इस plate को हम खोल लेंगे इस nut को हमें खोलना है, सबसे पहले ये nut कोstopG इस टैंसिल को हमें खोलना है तू फ्रंट आप इस जगा देखना आपको एक नट दिखती होगी, तो फ्रंट जैसे की मैं आपको दिखाय है यह नट इस नट को हमें क्या टरना न खोल लेना है, देखे ये बहुत आसानी से खुल भी जाता है और इसे मैंने हलका सा लूज किया और देखे मैं आपको देखा रही हूँ दिखे ये बाहर निकल गई है ठीक है तो फ़िलएं इस तरह से आप नया तो इस तरह से आप इसे चेंज कर सकते हैं घर पर मेकेनिक के पास आपको जाने की जरुत नहीं पड़ेगी तो चलिए मैं इस से लगा देती हूं अब इसे हमने फिक्स कर दिया है अब नट को हम क्या करेंगे इस दगा टाइट कर लेंगे अब हम इस प्लेट को सट कर देते हैं इसमें और नट को भी टाइट कर लेंगे तो फ्रेंट आज की वीडियो मैंने आपको टेंसिल बदलने सिखाया है तो फिर मैं उमीद करूंगी ये वीडियो आपके लिए काफी यूसफूल होगा वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सेस्क्राइब एट सेयर करना ना भूले मिलते हैं मसीन की एक नई वीडियो के सा बढबे